नमस्कार दोस्तों, शिव के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर आनंद। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ओवेरियन सिस्ट के बारे में, यानी कि ऐसी फीमेल जिनकी ओवरीज में सिस्ट बन गए हैं, जिसकी मेजर तीन क्या कारण होते हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसको कि आप यूज़ करके अपनी ओवेरियन सिस्ट की जो प्रॉब्लम है उसको ठीक कर सकती हैं, उसको ख़त्म कर सकती हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए, अपनी फैमिली में किसी के लिए भी ट्रीटमेंट या इलाज कराना चाहते हैं हमारी क्लिनिक से, तो हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पर कॉन्टेक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चलिए चलिए ये बात कर लेते हैं ओवेरियन सिस्ट के बारे में। ओवेरियन सिस्ट फीमेल के अंदर होने वाला एक कॉमन प्रॉब्लम है और काफ़ी सारी फीमेल्स ओवेरियन सिस्ट से सफ़र करती हैं। इसमें होता क्या है कि फीमेल्स के अंदर जो ओवरीज होती है, right and left both ovaries में छोटे छोटे सिस्ट बन जाते हैं, जिससे कि उन्हें काफ़ी सीवियर पेन होता है, एब्डोमिनल पेन होता है। साथ साथ समटाइम्स जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है बहुत डिस्टर्ब होती है, कभी कभी तो पीरियड्स आते ही नहीं है और कभी तो इतनी ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो जाती है कि फीमेल्स बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं और इस कारण उन्हें खून की कमी, वीकनेस, चिड़चिड़ापन और काफ़ी सारी अदर्स प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि आखिर इसकी मेजर कारण क्या है। तो यहाँ पर तीन मेजर कारण आते हैं, जिसमें सबसे पहला जो मेजर कारण आता है वो आता है hormonal imbalance. Hormonal imbalance females में सबसे कॉमन प्रॉब्लम है, सबसे मेजर कॉज है आपका ओवेरियन सिस्ट के लिए। फीमेल के अंदर एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दो ऐसे हार्मोन्स होते हैं जो फीमेल की जो रिप्रोडक्टिव साइकिल होती है उसको मेंटेन करते हैं। बट अगर फीमेल में एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का अगर हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाए, यानी कि कुछ हार्मोन में ऊपर नीचे हो जाए, तो यहाँ पर हमें फीमेल के अंदर मेजरली देखने को मिलता है ओवेरियन सिस्ट अपीयर हो जाता है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सारी कंप्लेंट्स रहती हैं। नंबर टू, अब तो बहुत कम हो गया, बट पहले के ज़माने में अर्ली प्रेगनेंसी, मतलब कि आपकी सत्रह साल, अठारह साल, बीस साल के अंदर प्रेगनेंसी हो जाती थी और ये भी एक मेजर कारण बनता था ओवेरियन सिस्ट का, क्योंकि कम उम्र में माँ बनने के कारण फीमेल्स में काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस आते थे और इसके कारण फीमेल के अंदर प्रेगनेंसी के बाद ओवेरियन सिस्ट होना एक कॉमन कारण बन जाता था। तीसरे नंबर के अगर कॉजेज़ की बात करें तो आता है सीवियर पेल्विक इन्फेक्शन। अगर फीमेल के अंदर सीवियर पेल्विक इन्फेक्शन हो चुका है या बार बार पेल्विक इन्फेक्शन हो रहा है तो ये भी एक कारण बन जाता है आपका ओवेरियन सिस्ट का। ओवेरियन सिस्ट में जैसा मैं बोला कि सिम्टम्स क्या होते हैं, तो जो मेजर सिम्टम्स होते हैं वो तीन ही तीन चार मेजर सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि जिसमें कि आपका बहुत ज़्यादा सीवियर एब्डोमिनल पेन होता है, एब्डोमिनल पेन लगातार बना रहता है लंबे समय तक, साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, मूड स्विंग्स होने लगते हैं बहुत ज़्यादा, या कभी-कभी हैवी ब्लीडिंग देखने को मिलती है जिससे पेशेंट काफ़ी ज़्यादा वीक और एनीमिक हो जाता है। तो जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था कि लास्ट टाइम बात करेंगे एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन की जिसको कि आप यूज़ करके ओवेरियन सिस्ट से छुटकारा पा सकती हैं, तो वो यहाँ पर हमारे पास है। ये आती है एलन की तरफ से। एलन एक होम्योपैथी का बहुत जाना माना नाम है और उसके तरफ से आती है ओवेरियन सिस्ट ड्रॉप, जिसका कोड है ए नाइन्टी। ए नाइन्टी के आपसे मिल जाएगा, आप पूछेंगे कहीं पर भी तो आपको एलन की ए नाइन्टी ड्रॉप लेना है ओवेरियन सिस्ट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास है ओवेरियन सिस्ट ड्रॉप के नाम से आती है और ये बहुत अच्छा वर्क करती है ओवेरियन सिस्ट के पेशेंट्स पे। बात करें अगर हम कि इसमें क्या क्या मिला हुआ है, तो सबसे पहले इसमें आता है एपिस मेलिफिका, नेक्स्ट आता है इसमें आर्सेनिक एल्बम, नेक्स्ट मेडिसिन है इसमें आयोडियम, नेक्स्ट मेडिसिन आती है इसमें लिलियम टिक, नेक्स्ट है इसमें कोनियम मैक, फिर है लैक कैनम, नेक्स्ट आती है आपका हीपर सल्फ, नेक्स्ट इसमें है आपका बेलाडोना, नेक्स्ट इसमें आता है आपका पैलेडियम और आखिरी मेडिसिन आती है इसमें कैल्केरिया कार्ब। तो ये सारी मेडिसिन, चाहे वो एपिस हो, आर्सेनिक हो, आयोडियम हो, लिलियम टिक हो, कोनियम हो, लैक कैन हो, हीपर सल्फ, बेलाडोना, पैलेडियम या कैल्केरिया कार्ब, ये सारी मेडिसिन का कॉम्बिनेशन फीमेल के अंदर ग्लैंड्स पर वर्क करता है, हार्मोन्स को नॉर्मल करने का काम करता है। साथ ही साथ अगर किसी तरीके के सिस्ट का फॉर्मेशन हो गया है, किसी तरीके का गांठ का फॉर्मेशन हो गया है, उसको ठीक करने का काम करती है, उसको घुलाने का काम करती है। तो ओवरऑल जो ये मेडिसिन है ये कारण पे काम करती है, यानी कि कॉज पे काम करती है और सिम्टम्स पे काम करती है, जिससे कि पेशेंट को जल्द से जल्द रिलीफ मिल सके। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बनाया गया है एलन की तरफ से फीमेल के लिए। बात करें लेने का तरीका, तो लेने का तरीका बहुत ही स्पेशल है। 50 ड्रॉप्स आपको लेना है आधे कप पानी में, दिन में चार बार। कब तक? स्टार्टिंग के चार डेज, यानी कि जब भी आप इस मेडिसिन को स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग के फोर डेज 50 ड्रॉप्स आधे कप पानी में दिन में चार बार यूज़ करना है और उसके बाद 30 ड्रॉप्स दिन में तीन बार आधे कप पानी के साथ आप इसको यूज़ करेंगे और फिर लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। स्टार्टिंग के चार डेज जब भी यूज़ करें उसका आपको ध्यान देना है कि डोज बढ़ानी है और डोज को चार बार लेना है और चार दिन के बाद डोज कम करनी है और रिपीटेशन भी कम कर देना है, तो आपको काफ़ी अच्छे इफेक्ट मिलेंगे। बात करें इसके कि इसका इंडिकेशन क्या है, तो साफ साफ लिखा हुआ है cyst formation on ovaries, ovarian पे जो सिस्ट फॉर्मेशन आते हैं उस पर वर्क करती है। ओवेरियन ट्यूमर, ये तरीके के छोटा मोटा ट्यूमर है वहाँ पर अच्छा वर्क करती है। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम से बहुत सारे छोटे छोटे अगर आपको पॉलीसिस्टिक निकल जा रहे हैं, क्या कहते हैं, सिस्ट निकल जा रहा है आपकी ओवरीज पे, वहाँ पर बहुत अच्छा वर्क करती है। डल एक्टिंग और सडन एंड शार्प पेन, पेट पे जो मैंने बोला एब्डोमिनल क्रैम्प्स आते हैं, पेन होता है, हल्का फुल्का है तो भी काम करेगा और बहुत तेज़ी से बहुत जल्द आ जाता है तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। साथ ही साथ इरेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड, जो आपके पीरियड्स में देरी हो जाती है, कभी बहुत जल्दी आ जाता है, कभी आता ही नहीं है, वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और बॉवेल मूवमेंट्स हो गए या सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने के दौरान जो पेन वगैरह होता है तो वहाँ पर ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। साथ ही साथ बात करें इसको आप कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से परचेज़ कर किया जा सकता है इसको, या फिर हमारी वेबसाइट www.shreehomeocenter.com से भी जाकर के आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिए उन सभी फीमेल्स के साथ जिनको कि ओवरीज़ की प्रॉब्लम है, या आप अपने किसी भी फीमेल फ्रेंड को अपने WhatsApp Groups पे शेयर कर सकते हैं इस मेडिसिन के बारे में, जिससे कि उन्हें जानकारी मिल सके और वो अपने ओवरीज़ को हेल्दी रख सकें। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि हम इसी तरीके की रेगुलर बेसिस पे वीडियोज़ लाते रहते हैं। तो मैं डॉक्टर आनंद मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।